नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Prelims mantra में। आज की डेट है 5 जून 2023। आइए शुरुआत करते हैं आज के डिस्कशन की और जानते हैं कौन-कौन से मुद्दे हमें डिस्कस करने हैं। देखिए, पहला जो आपका मुद्दा है that is about sedition law. अभी रिसेंटली Law Commission की एक रिपोर्ट आई है, तो सबसे पहले हम Law Commission के बारे में जान लेते हैं। देखिए, ना तो ये आपकी कोई कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है और ना ही ये आपकी कोई स्टैट्यूटरी बॉडी है। मतलब ना तो कॉन्स्टिट्यूशन में इसके बारे में गिवन है, ना ही आपके किसी रूल या किसी एक्ट के तहत ये बनी है। ये एक तरह की आपकी गवर्नमेंट ऑर्डर से बनी एक एग्जीक्यूटिव बॉडी, जैसे कि आपकी नीति आयोग, जो कि वर्क करती है लीगल रिफॉर्म्स के ऊपर, किस तरह से आपके कानून में बदलाव लाया जा सके और उन्हें आपके मॉडर्न इरा के अकॉर्डिंगली सूटेबल बनाया जा सके। ये एक तरह की आपकी एडवाइजरी बॉडी है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ लॉ जस्टिस को रिपोर्ट करती है। अब यहाँ आपको इसके बारे में दो तीन चीज़ें और भी याद रखनी है। जैसे पहला Law Commission आपका कब बना था, एक बार कमेंट सेक्शन में बताना जरा। अब आप में से जिनको नहीं पता है मैं उनको बता देता हूं कि पहला Law Commission आपका 1834 में बना था under the chairmanship of Lord Macaulay. ये बना था आपका चार्टर एक्ट 1833 के अंडर। इसके बाद भी आपके बहुत से Law Commission बने थे, जैसे 1853 में, 1861 में और 1871 में, और इन्होंने वर्क किया था भारतीय कानून को डेवलप करने में, जैसे Indian code of civil procedure, Indian contract act, Indian evidence act, transfer of property act, न जाने ऐसे कितने ही एक्ट इन्होंने डिजाइन किए हैं। अगर बात की जाए आज़ाद भारत की, तो आज़ाद भारत में पहले आपके लॉ कमिश्नर बने थे 1955 में, जो कि उस समय के अटॉर्नी जनरल थे, जिनका नाम था मिस्टर एम सी स्टैलवैक। अभी हाल फिलहाल में 2020 में भारतीय सरकार ने 22वें Law Commission को अपॉइंट किया था फॉर 3 इयर्स। अब यहाँ पर एक बार sedition law के बारे में भी जान लेते हैं। देखिए, sedition law हमारे लिए कोई नई चीज़ नहीं है। आज़ादी से पहले भी इसका दुरुपयोग होता था और आज़ादी के बाद भी कई बार ऐसे आरोप लगाए जाते हैं कि गवर्नमेंट इसका दुरुपयोग करती है। अगर sedition law की बात की जाए तो आईपीसी के सेक्शन 124 क्लॉज ए के अंडर इसे मेंशन किया गया है। अब यहाँ पे आपको कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज के बारे में भी पता होना चाहिए जो आपके sedition law से जुड़े हुए हैं, जैसे महात्मा गांधी जी और बाल गंगाधर तिलक। अब अगर सेडिशन को डिफाइन करना हो तो इसके लिए आप ये याद रखना, मान लीजिए एक पर्सन है राजू, इस राजू ने या तो कोई स्पीच दी हो या कुछ लिखा हो या कुछ वर्ड्स ऐसे इस्तेमाल किए हो, साइन या कोई विजुअल रिप्रेजेंटेशन ऐसी दी हो जिसके कारण वो लोगों को उकसाने की कोशिश कर रहा है गवर्नमेंट के अगेंस्ट, और यहाँ पर जो आपकी रूल द्वारा एस्टैब्लिश गवर्नमेंट है उसको उखाड़ फेंकने की कोशिश की जा रही हो, या किसी तरह की डिसलॉयल्टी या एनिमिटी बढ़ाने की कोशिश की हो भारत के अंदर, ये सभी आपके sedition law के अंडर आते हैं। ये आपका एक तरह का नॉन बेलेबल ऑफेंस है जिसके बाद पर्सन को गवर्नमेंट जॉब तक नहीं मिलती है। अब इसके पक्ष में आपको तीन चीजें याद रखनी है कि भारत की यूनिटी और इंटीग्रिटी को मेंटेन करने के लिए sedition law का होना बहुत जरूरी है, अदरवाइज लोग कुछ भी बोल के भारत की यूनिटी और इंटीग्रिटी को तोड़ने की कोशिश करेंगे।
इसके अलावा हमारे जो आर्टिकल 19 है, जो हमें बहुत सारी फ्रीडम्स देता है, इसके अंदर क्लॉज 2 के अंदर हमारे कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन दी गई हैं स्पीच के ऊपर, तो उसको भी ये कहीं ना कहीं सूट करता है। और भारत के अंदर स्टेबिलिटी मेंटेन करने के लिए भी sedition law का होना बहुत ज़रूरी है। अब देखिए, इस Law Commission की आपकी रिकमेंडेशन को समझने से पहले आप 1962 के केदारनाथ सिंह वर्सेस बिहार की गवर्नमेंट का एक केस याद रखें। यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने एक चीज कही थी कि जब तक किसी के भड़काऊ भाषण से आपकी भीड़ हिंसा पे ना उतर जाए तब तक इसे सेडिशन के अंडर नहीं काउंट किया जा सकता। सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट को क्वेश्चन करने से कोई sedition law के अंडर नहीं आता है। अब यहां पर इस सेडिशन की डेफिनेशन को Law Commission ने चेंज करने की कोशिश की है। यहां पर यह कहा जाता है कि भी अगर कोई कोशिश भी करता है जिससे वायलेंस या पब्लिक डिसऑर्डर फैलता है तो इसके लिए एक्चुअल वायलेंस होने की जरूरत नहीं है, ये भी एक सेडिशन की कैटेगरी में ही आता है। इसके अलावा यहां पर रिकमेंडेशन दी गई है कि जेल टर्म को इंक्रीज कर दिया जाए 7 साल से लेके लाइफ टाइम इंप्रिजनमेंट तक। और इसके अलावा एफआईआर के दौरान एक सेफगार्ड प्रोवाइड किया गया है कि इंस्पेक्टर रैंक का ही पर्सन इस तरह की एफआईआर को रजिस्टर कर सकता है। देखिए, आपको मैं एक चीज़ बता दूं, 1837 में जब मैकॉले ने ड्राफ्ट किया था पहली बार आईपीसी को, उस समय ये ड्राफ्ट का पार्ट था, बट लेटर ऑन इसे ऐड नहीं किया गया था सेडिशन को भारतीय कानून के अंदर। ये 1870 था जब सेक्शन 124 ए को इंसर्ट किया गया था आपके आईपीसी में, जब जेम्स स्टीफन ने इसके बारे में पहली बार जिक्र किया था। अब उसके बाद से लेके आज तक इसका बहुत ज़्यादा दुरुपयोग हुआ है। आज की प्रेजेंट गवर्नमेंट की बात नहीं करता हूँ, इवन पास्ट में भी इसका दुरुपयोग रहा है। तो कहीं ना कहीं हमें ये देखना चाहिए कि जो भी आपकी कंट्रीज हैं, जैसे यूके, जिसके थ्रू हमारे यहाँ पर ये sedition law आया था, एक्चुअल में वहाँ पर भी इस लॉ का अब कोई वजूद नहीं रहा है, मतलब वहाँ पर भी उनकी लॉ बुक्स में से इसे निकाल दिया गया है। तो क्या भारत को भी इस sedition law को हटाने की ज़रूरत है? अब मेरे को आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय को लिख के बताइए। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम बात करेंगे ब्यास रिवर की एक ट्रिब्यूटरी की, दैट इज उल रिवर। आपको ये याद रखना है कि ये आपकी थॉमसर ग्लेशियर से निकलती है। अभी रिसेंटली इसको लेके पंजाब और Himachal में टसल चल रहे हैं। अब इसे आप इस तरह से याद रखें कि उलाल रिवर के ऊपर आपकी एक पावर प्रोजेक्ट है, हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, जो कि मंडी Himachal में है। इसे कहा जाता है Shanan project. सॉरी अगर मैंने प्रोनाउंस इसे गलत किया हो। ये ब्रिटिश एरा में आपका डेवलप किया गया था 1922 में। यहाँ पे आपको याद रखना है कर्नल बैट को, जिन्होंने इस प्रोजेक्ट को इन्विसाज किया था। इसके बाद अभी हाल फिलहाल में ये 99 इयर्स की लीज पे दे रखा है पंजाब को। अब उस समय इसको डेवलप करते हुए यहाँ के जो राजा थे, राजा जोगेंद्र सिंह बहादुर, उन्होंने ये पंजाब को दिया था, मतलब ब्रिटिश गवर्नमेंट में उस समय ये ट्रीटी हुई थी। अब 2024 में ये ट्रीटी एक्सपायर हो रही है 99 साल की लीज के बाद। अब यहाँ पर पंजाब की सोच ये है कि इस प्रोजेक्ट का जो कंट्रोल है अभी भी इनके पास ही रहे, मतलब इन फ्यूचर ये लीगल बैटल के लिए तैयार हैं। इसके अलावा Himachal कह रहा है कि भाई आपकी लीज खत्म हो चुकी है, अब ये हमारे इलाके में पड़ता है, तो अब ये हमारे कंट्रोल के अंडर आना चाहिए। इस आर्टिकल में आपको इतना ही जानना था। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की।
इस आर्टिकल में हम बात करेंगे Kavach system की। देखिए, जैसा कि आप सभी जानते हैं, अभी रिसेंटली उड़ीसा के बालासोर में एक रेल हादसा हुआ है जिसमें लगभग 300 से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई है और हज़ार से ज़्यादा लोग जख्मी हैं। अब सरकारी आंकड़े कुछ अलग भी हो सकते हैं थोड़े बहुत, बट अलग-अलग न्यूज़पेपर में लगभग आपके 300 लोगों की डेथ की यहाँ पर रिपोर्ट की गई है। अब यहाँ पर इसी बीच एक Kavach system भी आपका न्यूज़ में रहा है। Kavach हमारा एक indigenously developed automatic train protection system है जिसे डेवलप किया गया था research design and standard organisation के द्वारा। इसमें वेरियस इंडस्ट्रीज ने भी इनका साथ दिया था। ये एक तरह का आपका ऐसा इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है जो कि सेफ्टी इंटीग्रिटी लेवल 4 स्टैंडर्ड्स को फॉलो करता है। अब इसमें ऑटोमेटिक ब्रेकिंग्स हैं जो कि आपकी वर्क करते हैं, जिस तरह आपकी एक रेल है वो रेड सिग्नल को क्रॉस कर दे तो उस समय ऑटोमेटिकली उसकी ब्रेक लग जाएगी। अगर कोई रेल आपकी ओवर स्पीडिंग कर रही है उस समय भी ऑटोमेटिकली ब्रेक लग जाएंगी। और साथ के साथ अगर दो सामने से ट्रेन आ रही हैं और दोनों में आपका ये आरडीएफ टैग है यानी रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टैग लगा हुआ है, तो इनकी कम्युनिकेशन के थ्रू ये एक्सीडेंट वहां पर भी प्रिवेंट किया जा सकता है। इसमें एरर के चांसेस बहुत कम रहते हैं और इसमें आरएफआईडी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है, जिसमें यहाँ पर इन सिग्नल्स को पास किया जाता है जैसे दो ट्रेन्स के बीच में सैटेलाइट से भी ये कनेक्टेड है और एक बेस स्टेशन से भी कनेक्टेड है, और जहाँ जहाँ आपके सिग्नल पोल्स हैं वो भी इस नेटवर्क का पार्ट है। ये आपस में फ्रिक्वेंटली कम्युनिकेट करते रहते हैं ताकि इंडिया के अंदर और इवन विदेशों में भी इस सिस्टम का इस्तेमाल किया जाता है, अलग-अलग नाम से वहाँ पर जाना जाता है। रेलवे एक्सीडेंट्स को ये रोकने में काम करता है। तो आपको याद रखना है Kavach system किससे डील करता है, आपके रेलवे से। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में आपसे ई कॉमर्स पॉलिसी के बारे में बात की गई है, जहां पर यह कहा गया है कि भारत को अगर अपना एक्सपोर्ट बढ़ाना है तो उसे फोकस करना चाहिए अपनी ई कॉमर्स पॉलिसी के ऊपर। देखिए, भारत में दो तरह की आपकी ई कॉमर्स चैनल होते हैं, जैसे एक होता है मार्केट मॉडल, एक होता है इन्वेंट्री मॉडल। मार्केट मॉडल में हमने 100% एफ डी आई दे रखी है। अब मार्केट मॉडल क्या होता है, जैसे मान लीजिए एक दुकान है जिसका नाम है ए बी सी, इससे मैंने एक टी शर्ट मंगाई है, यानी मैं विवेक। यहाँ पर अमेजॉन का काम क्या होगा कि भाई इस टी शर्ट को मेरे तक पहुंचाना है, इस दुकानदार से ये लेगा और यहाँ पर ये टी शर्ट मेरे को डिलीवर कर देगा। तो ये आपका मॉडल होता है मार्केट मॉडल। इन्वेंट्री मॉडल क्या होता है कि यहाँ पर अमेजॉन अपने पास कुछ स्टॉक रखेगा और इन स्टॉक्स को मेरे को बेचेगा, मतलब इन द सेंस कि ये टी शर्ट अमेजॉन ने अपने गोदाम में रखी होगी और वहां से मेरे पास भेज रहा होगा। तो दैट इज इन्वेंट्री मॉडल। अब भारत में जो एफडीआई है मार्केट मॉडल में 100% है, वेयर एज इन्वेंट्री मॉडल में आपकी जो एफडीआई है वो 0% है, मतलब वो अलाउ नहीं की गई है। अब यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर के भी कुछ पॉइंट्स को आपको याद रखना है जो रिसेंट टाइम में चेंज किए गए हैं। जैसे फ्लैश सेल्स होती हैं, एकदम से आपने किसी प्रोडक्ट के ऊपर बहुत बड़ी डील दे दी हो या डीप डिस्काउंट जिसे बोला जाता है, ये सभी चीज़ें भारत के अंदर अलाउड नहीं है, क्योंकि इससे जो छोटे-मोटे दुकानदार हैं उनको बहुत नुकसान पहुंचता है और इवन ये कंपटीशन के अगेंस्ट भी जाता है इकॉनमी के अंदर, जिससे बाकी प्रोडक्ट बेचने वालों को भी नुकसान होता है। इसके अलावा मान लीजिए अमेजॉन है, इसकी खुद की कोई कंपनी है, यानी कोई ऐसी कंपनी जिसमें इसने स्टॉक ले रखा है, तो ये अपने प्रोडक्ट्स को सबसे ज़्यादा प्रमोट करने की कोशिश ना करे, इसके ऊपर भी कहीं ना कहीं रोक लगाई गई है। और एक्सक्लूसिव डील, जैसे मान लीजिए अब आईफोन लॉन्च होते ही अमेजॉन ने कहा कि सिर्फ ये एक्सक्लूसिवली मेरे ही साइट पे मिलेगा, तो इस तरह की डील भी अलाउड नहीं है। तो यहाँ पर भारत को इस तरह की पॉलिसीज़ के ऊपर विचार करना चाहिए कि किस तरह से इन्हें स्ट्रीमलाइन करके हम अपने एक्सपोर्ट को प्रमोट कर सकें और भारत के अंदर एफडीआई के चैनल्स को और ज़्यादा ब्रॉड कर सकें। इन त-, इस तरह की चीज़ें हमारे यहाँ पर अलाउ करेंगे तो और ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आएगी और जिससे भारत के अंदर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को भी बूस्ट मिलेगा, क्योंकि प्रोडक्ट जितना ज़्यादा बिकेगा उतनी ज़्यादा ही आपकी इंडस्ट्री भी ग्रो करती है। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम बात करेंगे नाटो के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अभी रिसेंटली दो आर्टिकल पब्लिश हुए हैं जहां पर Turkey से यूएसए ने रिक्वेस्ट की है कि भाई आप स्वीडन को यहां पर अलाउ कीजिए नाटो के मेंबर बनने में। इससे ना केवल नाटो आपका और ज़्यादा स्ट्रांग होगा बल्कि इससे Turkey को भी फायदा होगा। इसके अलावा नाटो जैसी अलायंस को ना बनाने की हिदायत दी है एशिया पैसिफिक में चाइना ने। तो ये दो आर्टिकल्स थे जिसमें नाटो काफ़ी न्यूज़ में रहा है। तो इस नाटो की फुल फॉर्म है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। इस ट्रीटी को कई बार वॉशिंगटन ट्रीटी भी कही जाती है। ये 1949 में आपकी ट्रीटी बनी थी। अभी हाल फिलहाल में इसके 31 मेंबर हैं। रिसेंटली जो आपका मेंबर ऐड हुआ है दैट इज फिनलैंड। इसका हेडक्वार्टर ब्रुसेल बेल्जियम में है। अगर बात की जाए इसके ऑब्जेक्टिव की तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि ये फ्रीडम एंड सिक्योरिटी को इंश्योर करता है अपनी सभी मेंबर कंट्रीज में, और इसके लिए कोई भी मीन्स हो, चाहे पॉलिटिकल और मिलिट्री, उन सभी के लिए ये आपका तैयार है। अभी फिलहाल 2023 में आपका लास्ट मेंबर जो ऐड हुआ था दैट इज फिनलैंड। इसके अलावा इसके मेंबर हैं आपके Albania, Belgium, Bulgaria, Canada, Croatia, check Republic, Denmark, Estonia, France, Germany, Greece, Hungary, Iceland, Italy, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Montenegro, Netherland, North Macedonia. ये सेकंड लास्ट मेंबर है आपका, ये याद रखना आपने। Norway, Poland, Portugal, Romania, Slovakia, Slovenia, Spain, Turkey, UK and US. वैसे Turkey आपका one of the first member रहा है और ग्रीस भी इसका one of the first member रहा है। जब ये ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट हुई थी तो सबसे पहली दो कंट्री जिन्होंने इसे ज्वाइन किया था that was Turkey and Greece. आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल के बारे में। अभी Saudi Arabia ने ये कहा है कि ये अपने ऑयल प्रोडक्शन को कम कर देंगे। अब ये जो डिसीजन लिया गया है इससे बहुत सी कंट्रीज के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ने वाला है। हम यहाँ पर इंडियन पर्सपेक्टिव से इसे समझते हैं। देखिए, Saudi Arabia अगर अपनी ऑयल प्रोडक्शन को कम करेगा तो इससे मार्केट में ऑयल की सप्लाई कम होगी, जिससे तेल के दाम बढ़ेंगे। इससे भारत जैसी कंट्रीज के इंपोर्ट बिल बढ़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर इंपोर्ट करने के लिए हमारे को ज़्यादा से ज़्यादा डॉलर चाहिए होंगे। क्योंकि आपने एक रूल सुना होगा, डिमांड और सप्लाई का रूल। अगर आपकी सप्लाई कम है और डिमांड उतनी रहती है तो कमोडिटी के प्राइस इंक्रीज होते हैं, जिसकी वजह से भारत का इंपोर्ट बिल बढ़ेगा। अब क्योंकि इंपोर्ट के करते हुए हम डॉलर में पेमेंट करते हैं, इसकी वजह से डॉलर की डिमांड इकोनॉमी में बढ़ेगी। इसकी वजह से भारत के अंदर तेल के आयात महंगा होगा, जिससे इन्फ्लेशन आएगी और साथ ही साथ भारत की करेंसी की वैल्यू भी घट जाएगी, क्योंकि डॉलर के मुकाबले भारतीय रुपी और ज़्यादा वीक होता जाएगा।
आइए अब बात कर लेते हैं organisation of petroleum exporting countries के बारे में, यानी ओपेक के बारे में। ये एक तरह की आपकी इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि 1960 की बगदाद कॉन्फ्रेंस से बनी थी। इसके इनिशियल मेंबर रहे थे आपके Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia and Venezuela. इसके अलावा इसका हेडक्वार्टर वियना ऑस्ट्रिया में है। ओपेक में सिर्फ वही कंट्रीज मेंबर बन सकती हैं जिनके पास इतना तेल हो कि वो निर्यात कर सके, यानी बेच सकें। इसके अलावा ओपेक प्लस टेन भी एक कॉन्सेप्ट है। ये 2016 में कॉन्सेप्ट लाया गया था कि जिसमें और 10 कंट्रीज आपकी ऐड हो गई थी जो ऑयल प्रोड्यूस करती हैं, जैसे Azerbaijan, Bahrain, Brunei, Oman, Russia, South Sudan, Sudan, Mexico, Malaysia and Kazakhstan. अब इनका मकसद ये है कि ये एक स्टेबलाइज ऑयल मार्केट को प्रमोट कर सके और इसके लिए आपस में अपने एफर्ट्स को कोऑर्डिनेट करते हैं एंड यूनिफाइड एक पेट्रोलियम की पॉलिसी लेके आते हैं। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इसमें जेनरिक मेडिसिन के बारे में बात की गई है। जैसे आप सभी ने एस्प्रिन के बारे में सुना होगा, मे बी आपने ना भी सुना हो। एस्प्रिन एक आपकी ओरिजिनल दवाई है जिसका पेटेंट हो रखा था। जब इसका पेटेंट खत्म हुआ तो हमने देखा कि इसके सेम सॉल्ट्स को यूज करके एक दवाई बनाई गई डिस्प्रिन। अब ये जो डिस्प्रिन है सेम उसी तरह की कॉपी है, मतलब सेम डोज है, सेम कॉम्पोजिशन है, सेम बेनिफिट है, क्वालिटी भी सेम है, इवन साइड इफेक्ट जो होंगे वो भी सेम है। तो यहाँ पर जिनके भी दवाइयों के पेटेंट एक्सपायर होते हैं उन दवाइयों की कॉपी बनाई जाती है और उन्हें ओरिजिनल मेकर से अलग हट कर बेचा जाता है सस्ते दरों पे। अब इसी को कहा जाता है जेनरिक मेडिसिन और इसके लिए भारत एक सबसे बड़ा हब है। ऑल्दो यहाँ पर एक चीज़ याद रखना, इसके लिए एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स चाहिए होते हैं जो कि हम चाइना से इंपोर्ट करते हैं। अभी रिसेंटली डीजी हेल्थ ने ये ऑर्डर दिया है सभी डॉक्टर्स को, खासकर जो सेंट्रल गवर्नमेंट के हॉस्पिटल में, कि वो जेनरिक मेडिसिन को प्रिस्क्राइब करें। इसके लिए इन्होंने दो क्वालिटी टेस्ट भी कहे हैं। देखिए, एक बायो इक्विवेलेंट होते हैं, जैसे किस तेजी से आपकी दवाई ब्लड के अंदर डिजॉल्व होती है। जितना तेजी से आपकी दवाई ब्लड के अंदर डिजॉल्व होगी उतनी ही ये ज़्यादा इफेक्टिव होगी और इसी को कहा जाता है बायो इक्विवेलेंट। इसके अलावा स्टेबिलिटी को भी टेस्ट करना चाहिए। देखिए, सप्लाई चेन एक बहुत लंबी प्रक्रिया है, जहां पर जिस फैक्ट्री से आपकी दवाई बन के आई है इससे कस्टमर तक दवाई पहुंचने में बहुत सी हीट ह्यूमिडिटी से होके निकलना पड़ता है इसे, और यहाँ पर भी दवाई खराब होने के चांसेस रहते हैं। तो इसलिए कहा जाता है कि क्वालिटी टेस्ट को हमें इंश्योर करना होगा। अगर कोई दवाई फेल करती है तो आप देखेंगे वो या तो डिकम्पोज हो जाएगी, या तो वो पाउडर की फॉर्म में टूट जाएगी, या वो डीकलराइज हो जाएगी जिसका रंग ही बदल जाएगा पूरी तरह से। तो इन सभी केसेस में उस दवाई का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम बात करेंगे एआई के यूज़ के बारे में और कैसे ये Superbug को मारने के लिए antibiotic को बनाने में हेल्प कर रहा है। देखिए, सबसे पहले आप समझिए Superbug होता क्या है। देखिए, कोई ऐसा बैक्टीरिया, वायरस या माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो आपकी फ्रंटलाइन दवाई जिसके ऊपर असर नहीं कर रही है, ऐसे आपके बग को कह दिया जाता है Superbug. मतलब ये मरना इसका इम्पॉसिबल हो चुका है, ये अजर और अमर हो चुका है। अब ऐसे ही आपका एक वर्ल्ड का सबसे डेंजरस Superbug है, that is एंसिटोबैक्टर बाउमैनी।
अब इसके ऊपर यूएसए और कनाडा ने रिसर्च कंडक्ट की। इसके सभी पैटर्न के रिगार्डिंग आपकी इंफॉर्मेशन फीड की गई एआई को। अब आप सभी जानते हैं कि ये मशीन लर्निंग के ऊपर फोकस्ड आपका एक सिस्टम रहता है एआई, जो बहुत सारे डाटा को स्टडी करके एक पैटर्न डेवलप करता है किसी भी पर्टिकुलर चीज़ के बारे में। अब इसने इस डाटा को ऑब्जर्व किया और इसके सामने कुछ केमिकल्स रख दिए गए, मतलब कुछ केमिकल्स के डाटा को फीड करा गया। अब इसने उसमें से 200 प्लस केमिकल्स को आपके शॉर्टलिस्ट किया जो कि आपका एक पोटेंशियल antibiotic का काम कर सकते हैं। इसमें से कुछ को टेस्ट किया गया जिसके रिजल्ट काफ़ी कारगर रहे। तो यहाँ पर इसने हेल्प की हमारी एंटी माइक्रोबियल मॉलिक्यूल्स या आपके ऐसे केमिकल्स को ढूंढने में जो कि बैक्टीरिया को, इस तरह के बैक्टीरिया को मार सकता है। अब अगर बात की जाए इस बैक्टीरिया की तो ये कॉज करता है आपका निमोनिया, मेनिंजाइटिस, इन्फेक्ट करता है जख्मों को। ये ज़्यादातर आपके हॉस्पिटल बेड पे मिलता है और इससे लोगों की मौत तक हो सकती है। तो इस आर्टिकल में आपको इतना ही जानना था। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। अभी रिसेंटली एक आर्टिकल पब्लिश हुआ जिसमें यह बताया गया कि भारत के जो पल्सेस का इंपोर्ट है पहले की तुलना में कम हो चुका है। ऑल्दो वेजिटेबल ऑयल का इंपोर्ट पहले से बढ़ चुका है। इसके अलावा चना, उड़द और मूंग का जो आपका इंपोर्ट है वो काफ़ी कम हुआ है। ऑल्दो कुछ दाल हैं जैसे मसूर की दाल, अरहर की दाल और मटर, इनका जो प्रोडक्शन लेवल है भारत में कम रहा है, जिसकी वजह से इनको इंपोर्ट करने की ज़रूरत पड़ी है। तो ऑलमोस्ट हम 90% तक सेल्फ सफिशिएंट हो चुके हैं दाल और चना की प्रोडक्शन में। ये काफ़ी अच्छी खबर है बिकॉज दाल और चने में आपको अक्सर इन्फ्लेशन देखने को मिलती थी, जिसकी वजह से इंडिया की फूड बास्केट के ऊपर बहुत नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता था और इसका इंपैक्ट ओवरऑल इकोनॉमी पे भी देखने को मिलता था, क्योंकि जैसे ही आपकी फूड बास्केट महंगी होती है तो उसके बाद इन्फ्लेशन इकोनॉमी में ग्रो करने लगती है और इसका असर बाकी सेक्टर्स पे भी देखने को मिलता है। आइए अब बात करते हैं आज के आखिरी आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम बात करेंगे दो टर्टल्स के बारे में जो कि Kasaragod में एक वाइल्ड फायर के दौरान मर गए। यहाँ पर पहला टर्टल है आपका फ्लैप शेल टर्टल, जो कि इंडिया, श्रीलंका, नेपाल, भूटान और म्यांमार और पाकिस्तान जैसी कंट्रीज में आपको देखने को मिलता है। ये ज़्यादातर शैलो, क्वाइट या स्टेगनेंट वाटर में आपको देखने को मिलता है। इसके आईयूसीएन स्टेटस की बात करें तो ये वनरेबल कैटेगरी में आता है, साइट के अपेंडिक्स 2 में और wild life protection act schedule 1 में आता है ये। इसके अलावा ब्लैक टर्टल की बात की जाए तो नॉर्थ, नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया और वेस्टर्न घाट में ये प्रोमिनेंटली मिलता है आपका, लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में आता है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल 2 में आता है ये। आज की इस डिस्कशन में इतना ही था। अब यहाँ पर अगर आपको हमारे हैंड रिटन नोट्स को डाउनलोड करना है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे चैनल UPSC मंच को। आप इस क्यूआर कोड को स्कैन कीजिए और आपको इस तरह के फैबुलस हैंड रिटन नोट्स वहाँ से मिल जाएंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही था। धन्यवाद।